गुड इवनिंग स्टूडेंट। आज हम लोग क्लास टेंथ के topic chemical reactions and equations इसके तीसरे पार्ट की शुरुआत करेंगे। उससे पहले सेकंड पार्ट के क्वेश्चन के सेक्शन में कुछ क्वेश्चंस हम लोगों ने सॉल्व किया था और कुछ आपके हिस्से छोड़ा था। जैसे write down the balance chemical equation for the following reaction. अगर हम इसके पहले रिएक्शन की बात करें तो कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड फॉर्मूला हो जाएगा C A O S twice with carbon dioxide, इससे प्रोड्यूस हो रहा है calcium carbonate plus H two O. अब देखिए कैल्शियम का एक एटम है दोनों तरफ, तो कैल्शियम के एटम जो हैं ऑलरेडी दोनों तरफ एक एक हैं। कार्बन का एक एटम है, हाइड्रोजन के दो एटम है, तो हाइड्रोजन के दो एटम यहाँ भी दिख रहे हैं, और ऑक्सीजन का कुल मिला के चार एटम है, जिसमें एक एटम है वाटर में और तीन एटम है ऑक्सीजन में, तो ये इसका रिएक्शन बैलेंस है। फिर उसी तरह से जिंक और सिल्वर नाइट्रेट का रिएक्शन, तो जिंक सिल्वर नाइट्रेट और इसके बाद प्रोडक्ट में आपको जिंक नाइट्रेट मिलेगा, और चूंकि जिंक की वैलेंसी दो है तो Z N N O three twice along with आपको सिल्वर प्रोड्यूस होना है। इस बैलेंस इक्वेशन में टू एच ई करेंगे तो दोनों तरफ दो सिल्वर के एटम हो जाएंगे, ये बैलेंस है। जैसे हमने यहाँ फॉर्मूला लिख दिया कि जिंक नाइट्रेट के फॉर्मूला में Z N N O three twice होगा, जबकि सिल्वर नाइट्रेट में ए जी एन ओ थ्री। तो ये जो फॉर्मूला लिख रहे हैं केमिकल फॉर्मूला, उसकी चर्चा हम लोग डिटेल्स में अगले एपिसोड में करेंगे। तो ये फॉर्मूला लिखना सीखना ये जरूरी है। उसके बाद तीसरे इक्वेशन में देखिए एल्युमिनियम और कॉपर क्लोराइड है, तो ये aluminium copper chloride C U C L two product में A L C L three किए और यहाँ पे कॉपर आया, तो थ्री और टू एटम है तो थ्री टू जा करेंगे, टू इंटू थ्री करेंगे, कॉपर का कॉफिशिएंट थ्री हो जाएगा और एल्युमिनियम का कॉफिशिएंट टू हो जाएगा। फिर उसके बाद देखिए बेरियम क्लोराइड में B A C L two, potassium sulphate में फॉर्मूला जो है के टू एस ओ फोर का होगा, बेरियम सल्फेट B A S O four है और पोटेशियम क्लोराइड का फॉर्मूला के सी एल है, तो दो पोटेशियम है लेफ्ट में, दो क्लोरीन है लेफ्ट में, तो टू के सी एल करेंगे तो ये इक्वेशन भी बैलेंस हो गया। इस तरह से हम लोगों ने ये बैलेंसिंग सीखी। ये भी पार्ट पिछले बार हम लोग डिस्कस कर चुके थे। तो आज टॉपिक के तीसरे पार्ट की शुरुआत करेंगे, जिसकी शुरुआत हो रही है एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक रिएक्शन से। तो जैसे यहाँ हमने मेंशन किया है, a reaction in which heat is given out is called as exothermic reaction. यानी जिस रिएक्शन में हीट इवॉल्व होगा, हीट रिलीज होगा, तो उस तरह के रिएक्शन को एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहेंगे। और हायर क्लासेस में सीखिएगा कि ये जो हीट का चेंज है उसको दिखाने के लिए इंथैल्पी का चेंज यानी डेल्टा एच का सिंबल यूज करते हैं। ये इंथैल्पी चेंज कहलाता है। तो ये सिंबॉलिकली, इसको मैं थोड़ा सा वर्ड को करेक्ट फॉर्म में लिखता हूं, इंथैल्पी ये चेंज हो गया। और जब हीट बाहर की तरफ निकलेगी, हीट रिलीज होगा, तो साइन में डेल्टा एच पॉजिटिव के बजाय नेगेटिव लिखिएगा। और दूसरा जो हमने नीचे दिया है कि जिसमें heat is needed for the reaction to take place, उसको एंडोथर्मिक कहेंगे। यहां नीडेड का मतलब कि इस केस में हीट को एब्जॉर्ब किया जाएगा, यानी बाहर से हीट एब्जॉर्ब होगा तो वो एंडोथर्मिकली और सिंबॉलिकली इसको डेल्टा एच पॉजिटिव लिखेंगे। जैसे मान लीजिए हम किसी रिएक्शन की चर्चा करें, अब किसी रिएक्शन में हमने दिखाया कि जब आइस का कन्वर्सन वाटर में होता है तो इसमें जो इंथैल्पी का चेंज या हीट रिलीज है उसको इंथैल्पी ऑफ फ्यूजन कहते हैं, और इसके लिए बाहर से एनर्जी सप्लाई करना है तो ये हो गया एंडोथर्मिक। उसी तरह से अगर कैल्शियम कार्बोनेट को डिकम्पोज करवाना है, ब्रेक करवाना है कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में, तो यहां भी बाहर से हीट हमको सप्लाई करना पड़ेगा, तो ये भी एंडोथर्मिक प्रोसेस है। लेकिन अगर सपोज कीजिए कि HCl का एसिड को NaOH के साथ ट्रीट करके सोडियम का क्लोराइड और वाटर बनाया जाए, तो इस केस में एनर्जी रिलीज होगी, तो ये नेगेटिव है। और अगर इक्वेशन में आपको दिखाना है तो अगर एंडोथर्मिक होता है तो रिएक्टेंट के साइड में हीट जोड़ते हैं, और अगर एक्सोथर्मिक होता है तो प्रोडक्ट के साइड में हीट जोड़ते हैं। तो इस तरह से ये बातें हैं। इसके बाद देखिए ये हम लोगों ने टाइप ऑफ रिएक्शन किया, तो ये जो बेसिस है कि आखिर किस तरह से रिएक्शंस को टाइप में बांटेंगे वो डिपेंड करता है कि कौन सा चेंज हुआ है, कौन से रिएक्शन इन्वॉल्व हैं। तो डिफरेंट टाइप ऑफ रिएक्शन में पहला हमने लिखा है कॉम्बिनेशन, मतलब जुड़ना, कंबसन दहन करना, डिकम्पोजिशन ब्रेक करना, डिस्प्लेसमेंट यानी एक दूसरे को डिस्प्लेस करने का मतलब विस्थापित करना, ये डबल डिस्प्लेसमेंट, उसके बाद रिडॉक्स रिएक्शन और फाइनली ये न्यूट्रलाइजेशन का रिएक्शन है। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन हम उसे कहते हैं जिसमें दो या दो से ज्यादा सिंपल एलिमेंट्स जो हैं या कंपाउंड कंबाइन करके एक सिंगल प्रोडक्ट प्रोड्यूस करें। जैसे एग्जांपल के तौर पे हाइड्रोजन और क्लोरीन का रिएक्शन HCl प्रोड्यूस करे, कार्बन ऑक्सीजन से कंबाइन करके कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करे, नाइट्रोजन ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन करके नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के कंबशन से हमको नाइट्रिक ऑक्साइड मिले, जबकि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन गैस की अभिक्रिया या रिएक्शन से अमोनिया प्रोड्यूस करते। जहाँ देख रहे हैं कि दो या दो से एलिमेंट या सब्सटेंस जो है वो कंबाइन किए हैं और प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुए हैं, तो ये कॉम्बिनेशन था। कंबशन का मतलब है जब किसी कंबसेबल मटेरियल को विथ एन ऑक्सीडाइजर अगर ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो उसको हम लोग कंबशन रिएक्शन कहते हैं। तो ये जो नॉर्मल यानी कॉमनली जो ऑक्सीडाइजर यूज करते हैं वो ऑक्सीजन है, और कंबसेबल सब्सटेंस वो ये कार्बन हो सकता है, हाइड्रोजन हो सकता है, मीथेन, बेंजीन टाइप के कंपाउंड हो सकते हैं। तो ये चीजें जो है ये फ्यूल की तरह से काम करती हैं, यानी oxidiser is a chemical fuel requires to burn generally oxygen. अब ये कंबशन के रिएक्शन हमेशा एक्सोथर्मिक होते हैं, यानी इस केस में हीट रिलीज होती है। अगले एपिसोड में डिटेल में हम लोग कंबशन के बारे में यानी हर एक रिएक्शन को डिटेल में सीखेंगे। फिलहाल इस सेक्शन में बाय डेफिनेशन में जा रहा हूं। डिकम्पोजिशन रिएक्शन का मतलब किसी भी चीज को ब्रेक करना। तो नॉर्मली देखिए लिखा हुआ है डेफिनेशन में, decomposition reaction is a reaction in which a single component breaks down into multiple product, यानी एक कंपोनेंट को ब्रेक करेंगे और एक से ज्यादा प्रोडक्ट बनेगा। Certain changes in energy in the environment have to be made like heat change, light change और electricity for breaking the bond of the compound. मतलब जैसे मान लीजिए कैल्शियम कार्बोनेट को आपको ब्रेक करना है तो नॉर्मली गर्म करके इसको ब्रेक करते हैं और ये कैल्शियम ऑक्साइड और CO2 देगा। अगर मान लीजिए वाटर को ब्रेक करना है तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे। रिलेटेड प्रोसेस जो है वो इलेक्ट्रोलाइसिस कहलाता है, और इलेक्ट्रोलाइसिस के बाद आपको प्रोडक्ट के फॉर्म में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन की गैसें मिलेंगी। फिर देखिए डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ऐसे रिएक्शन को कहते हैं अब मोर रिएक्टिव मेटल और element displaces less reactive element from its compound. तो जिंक को अगर हमने सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्शन किया तो इस रिएक्शन के बाद जिंक के नाइट्रेट का प्रोडक्ट मिलेगा और उसके साथ सिल्वर प्रोड्यूस करेगा। बैलेंस फॉर्म में ये इक्वेशन इस तरह का होगा।
अब ये जिंक जो है ये ज्यादा रिएक्टिव होता है सिल्वर से, तो सिल्वर के नाइट्रेट से सिल्वर को डिस्प्लेस करके जिंक ने अपना नाइट्रेट बनाया और सिल्वर जो है डिस्प्लेस होकर के सेपरेट हो गया। तो इस तरह के रिएक्शन को डिस्प्लेसमेंट। अगला देखिए जो चर्चा करेंगे वो लिखा हुआ है डबल डिस्प्लेसमेंट। तो डबल डिस्प्लेसमेंट का मतलब ये हुआ कि in which two compounds react and consequently their anions and cations switch places forming two new product. ऐसे सोचिए, एक जनरलाइज करके एक कंपाउंड ए बी हो और दूसरे कंपाउंड को हम लोग सी डी लिख दें और प्रोडक्ट के साइड में ऐसा हो कि इस ए के साथ अब बी के बजाय सी डी का एनायन जो है, सी डी का एनायन वाला पार्ट यानी प्रोडक्ट आपको ए डी मिल गया और उसके साथ अब ये जो सी वाला पार्ट है उस सी के साथ बी मिला। अब आप कंपेयर कीजिए, ए का कैटायन जो पहले बी से अटैच था, नाउ ए का कैटायन जो है वो डी के एनायन के साथ अटैच हुआ और यहाँ पे सी का कैटायन जो डी के एनायन के साथ था वो सी का कैटायन अब बी एनायन जो ए बी का हिस्सा है उससे आया। अब एग्जाम्पल के तौर पे आप केसीएल लिखें, इसमें सिल्वर नाइट्रेट का सॉल्यूशन डालें तो प्रोडक्ट के साइड में पोटेशियम आयन जो है सिल्वर के नाइट्रेट के साथ मिलकर के पोटेशियम नाइट्रेट बनाएगा और एजी के साथ केसीएल का सीएल कंबाइन करके एजीसीएल का प्रेसिपिटेट बनाएगा। तो यहाँ पर देखिए एनालिसिस करेंगे अगर हम लोग तो क्या ऑब्जर्व करेंगे, के का कैटायन, सीएल का एनायन, के का एजी का कैटायन और नाइट्रेट का anion, K cation nitrate anion, Ag cation, Cl anion. अब के का प्लस जो है मूव कर गया नाइट्रेट के साथ और एजी का प्लस नाइट्रेट को छोड़ करके क्लोरीन के साथ कंबाइन किया। इसका मतलब दोनों ही जो कंपाउंड्स हैं उसके कैटायन और एनायन ने स्विच ओवर किया है, एक का कैटायन दूसरे के एनायन के साथ और दूसरे का कैटायन पहले के एनायन के साथ मिलकर के आपको नए सेट ऑफ सॉल्ट का प्रोडक्शन किया। तो इस तरह के रिएक्शन को हम लोग डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। अगला रिडॉक्स रिएक्शन। अब यहाँ जो ये रिडॉक्स लिखा हुआ है, ये रिडॉक्स जो है ये दो वर्ड से बना है, एक है रिडक्शन, दूसरा है ऑक्सीडेशन। तो रिडक्शन के रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन के हिसाब से gain of electron, gain of electrons ये रिडक्शन है, जबकि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ये ऑक्सीडेशन है।
फिर उसी तरह से ऑक्सीडेशन का मतलब ऑक्सीजन का एडिशन, रिडक्शन का मतलब हाइड्रोजन का एडिशन, या फिर यहाँ पे रिडक्शन में ऑक्सीडेशन में हाइड्रोजन का रिमूवल लिख सकते हैं और रिडक्शन वाले पार्ट पे ऑक्सीजन का रिमूवल कह सकते हैं। और आगे जब डिटेल्स में सीखिएगा तो ऑक्सीजन या किसी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का जुड़ना ये ऑक्सीडेशन है, हाइड्रोजन या पॉजिटिव एलिमेंट का बाहर निकलना रिडक्शन है। उसी तरह से ऑक्सीजन का रिमूवल जो है वो रिडक्शन है और हाइड्रोजन और दूसरे जो इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है उसका जुड़ना एडिशन जो है वो रिडक्शन है, जबकि ऑक्सीजन या किसी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का रिमूवल जो है वो रिडक्शन के कैटेगरी में आएगा। तो डिटेल एनालिसिस जो है नेक्स्ट एपिसोड में करेंगे। लास्ट चर्चा किए हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का। जब कोई एसिड किसी बेस से कंबाइन करके सॉल्ट और वाटर प्रोड्यूस करता है, सॉल्ट प्लस वाटर प्रोड्यूस किया, तो इस रिएक्शन को हम लोग न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। Reaction is called as neutralisation reaction, क्योंकि अगर हम एक जनरल एसिड को HA से और जनरल बेस को BOH से कहें तो एसिड का काम है H plus देना, A माइनस एसिड का एनायन है, B cation है बेस का, OH माइनस उसका नेगेटिव पार्ट है, और सॉल्ट बनाते समय बेस का कैटायन और एसिड का एनायन कंबाइन करेगा और ये H plus और OH माइनस मिलकर के वाटर प्रोड्यूस करेंगे। और ऑब्जर्व किया कि ये रिएक्शन हमेशा एक्सोथर्मिक होता है, मतलब हीट रिलीज होती है। तो आप किसी भी एसिड और बेस के सेट के लिए इसको यूज कर सकते हैं। जैसे आपने लिखा सल्फ्यूरिक एसिड, रिएक्शन करवा दिए KOH के बेस के साथ, अब K वाला पार्ट सल्फेट के साथ कंबाइन करेगा तो K2SO4 और H2O produce हुआ, तो ये इसका बैलेंस इक्वेशन हो गया और इस केस में हीट बाहर निकली। तो जब आपने प्रोडक्ट की तरफ हीट दिखाया तो मतलब प्रोसेस ये एक्सोथर्मिक हो गया। इस तरह से आज हम लोगों ने डिफरेंट प्रोडक्ट की चर्चा की, sorry different type of chemical reaction की चर्चा की। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन के विंडो में जा रहे हैं। इसमें कुछ क्वेश्चंस हम आपके सामने सॉल्व करेंगे और कुछ क्वेश्चंस जो है आपके जिम्मे छोड़ते जाएँगे, लेकिन जो अगला पार्ट इस टॉपिक का होगा, जो अगला एपिसोड इस टॉपिक का होगा, उसमें कुछ जनरलाइजेशन आपको सिखाया जाएगा। जैसे मैंने आपसे कह दिया कि एल्युमिनियम सल्फेट का फॉर्मूला लिखना है और मैंने लिख दिया A L two S O four thrice. तो आगे आखिर ये फॉर्मूला कैसे लिख लेते हैं, इसको सीखने का काम अगले एपिसोड में करेंगे। साथ ही साथ जो रिएक्शन लिखे हैं उसको इन डिटेल भी सीखने की कोशिश करेंगे कि इन डेप्थ इन रिएक्शंस को से हम क्या समझते हैं, उसके क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं, उसके क्या एप्लीकेशन हो सकते हैं। तो फिलहाल इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करें। देखिए, फेरिक ऑक्साइड एल्युमिनियम के साथ, सॉरी, रिएक्शन करके एल्युमिनियम का ऑक्साइड और आयरन प्रोड्यूस किया, तो ये किस तरह के रिएक्शन का एग्जाम्पल है। अब एक बार एनालाइज कीजिए तो ऑक्साइड है आयरन का, बदल गया एल्युमिनियम का ऑक्साइड और एल्युमिनियम ने आयरन को रिप्लेस कर दिया, तो ये जो रिप्लेसमेंट है उसको हम लोग कहते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। आप ध्यान दीजिए यहाँ डबल डिस्प्लेसमेंट भी लिखा हुआ है। तो जब दो सॉल्ट होते हैं और उनके केटायन और एनायन का एक्सचेंज होता है, दोनों स्विच ओवर कर जाते हैं, यानी पहले सॉल्ट का केटायन अब पहले के एनायन के बजाय दूसरे के एनायन के साथ अटैच होकर प्रोडक्ट में दिखे, और दूसरे सॉल्ट का केटायन जो है अब दूसरे सॉल्ट के एनायन के बजाय पहले सॉल्ट के एनायन के साथ प्रोडक्ट में दिखे, तो उसको कहते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट। लेकिन यहाँ हमने देखा है कि एल्युमिनियम का मेटल जो है वो डिस्प्लेस कर रहा है आयरन के मेटल को उसके ऑक्साइड्स में से, इसलिए ये एग्जांपल है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का। नेक्स्ट में देखिए, which of the statements about the reaction below are incorrect? FeO, sorry, PbO plus carbon is giving Pb plus CO2. एक बार हम लोग एनालिसिस करके देखें, मैं बैलेंस इक्वेशन नहीं लिख करके स्केलेटल इक्वेशन लिख रहा हूं। PbO plus C is giving Pb plus CO2. Compare करने के लिए PbO का हिस्सा जो है, यहां ध्यान दीजिए, PbO का हिस्सा जो है ये आपको PbO दिख रहा है Pb में, तो इसने ऑक्सीजन को लूज किया है, यानी ये ऑक्सीजन का लॉस है। और हम लोगों ने लिखा था कि ऑक्सीजन के लॉस को रिडक्शन कहते हैं, और ये कार्बन जब CO2 में बदला है तो इसने ऑक्सीजन को गेन किया है, और ऑक्सीजन का गेन जो है वो ऑक्सीडेशन है। जिसका ऑक्सीडेशन होता है उसको कहते हैं रिड्यूसिंग एजेंट, यानी reducing agent gets itself oxidise और दूसरे को वो रिड्यूस करेगा, और जिसका रिडक्शन हुआ है उसको कहते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अब यहां ध्यान दीजिए, दिया हुआ है कि इस रिएक्शन में lead is getting reduced, तो देखिए ये लेड का ऑक्साइड रिड्यूस हुआ है, लेड रिड्यूस नहीं हुआ है, तो इसको फिलहाल छोड़ें। Carbon dioxide is getting oxidised, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये ऑक्सीडाइज नहीं हुआ है, कार्बन ऑक्सीडाइज हुआ है। देखिए कार्बन इज गेटिंग ऑक्सीडाइज, ये स्टेटमेंट सही है। Lead oxide is getting reduced, ये भी स्टेटमेंट सही है। तो आंसर सी और डी होने चाहिए। तो यहाँ अगर डिफरेंट ऑप्शन में देखें तो पहले में दिख रहा है ए और बी, दूसरे में ए और सी लिखा हुआ है, तीसरे में ए बी और सी लिखा हुआ है, डी में ऑल लिखा हुआ है। लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि लेड इज गेटिंग रिड्यूस्ड, तो लेड ऑक्साइड को रिड्यूस होना है। Carbon dioxide is getting oxidise, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ऑक्सीडाइज नहीं, कार्बन ऑक्सीडाइज हो रहा है। Carbon is getting oxidised, carbon is getting oxidise, ये स्टेटमेंट सही है। और lead oxide is getting reduced, ये भी स्टेटमेंट सही है। तो इसका मतलब इसके जो ऑप्शंस हैं बाय मिस्टेक इसमें कोई भी करेक्ट नहीं है। तो जो सही एंट्री होगी, आंसर जो करेक्ट होगा वो होगा C and D, C and D. तो चलिए ये मिस्टेक था जिन्होंने भी, जो हमारे टेक्निकल टीम की तरफ से। नेक्स्ट में why do we apply paints on iron articles, तो इसमें क्या है कि जो आयरन के ऑब्जेक्ट हैं वो एयर और मॉइस्चर के प्रेजेंस में ऑक्सीडाइज हो जाते हैं और इस ऑक्सीडेशन के बाद फेरिक ऑक्साइड हाइड्रेटेड फॉर्म में बनता है और इसको कहते हैं रस्ट। ये घटना या प्रोसेस कहलाती है कोरोशन। और अगर इस कोरोशन से बचना है, यानी ये जंग लगने से बचना है, तो हमको आयरन के मेटल को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा जिससे वो एयर और मॉइस्चर के संपर्क में नहीं आ पाए, और उसी प्रोटेक्शन के लिए हम लोग पेंट का एप्लीकेशन कहते हैं। तो ये पेंट का एप्लीकेशन जो है रस्ट से बचाने के लिए किया जाता है। और अगले जो क्वेश्चंस हैं ये आपके जिम्मे में छोड़ जाता हूं। इसके अलावा water decomposition reaction are called opposite of combination reaction, इसका इक्वेशन लिखना है। And why is respiration is considered as exothermic reaction. तो इन क्वेश्चंस के साथ आपको छोड़े जाता हूं, ये आप सॉल्व करेंगे। और अगले एपिसोड में पहले जो हमने क्वेश्चन छोड़े हैं उसकी चर्चा करने के बाद, जैसे आप हमने आपको बताया कि जो डिफरेंट टाइप के रिएक्शंस हैं उनको डिटेल में सीखेंगे, जैसे कंबसन रिएक्शन।
फिर फ्यूल किसको कहते हैं, फ्यूल की एफिशिएंसी किसे कहा जाता है, क्यों हाइड्रोजन जो है कार्बन यानी कोयला से बेहतर फ्यूल है, इन सब की चर्चा करेंगे। भले ही डिटेल डिस्क्रिप्शन जो है आपके एनसीईआरटी के बुक में नहीं है, but that is very essential. तो जो अगला एपिसोड होगा वो जो डिफरेंट टाइप ऑफ रिएक्शंस हैं उसके एक्सप्लेनेशन से रिलेटेड होंगे। तो इसके साथ मैं इस एपिसोड को खत्म करके आप सबों से विदा लेता हूं। धन्यवाद। Thank you everyone.